मैं चाहता हूँ संग के स्वंशुक के नाते, संग के सरसंग चालक के नाते और राम जन्मो भुमियांदोलंग के एक हिस्से के नाते कि राम जन्मो भुमियांदोलंग के एक हिस्से के नाते कि राम जन्मो भुमियांदोलंग के एक हिस्से के नाते कि राम जन्मो लोगों के लिए वो भगवान है लेकिन वो किवल भगवान नहीं है अपने देश में अन्य लोग भी ऐसे है जो भगवान तो नहीं मानते लेकिन उनको आचरण की मरियादा भारती और मरियादा के जनक मानते हैं उनको इमाम हिंद मानते हैं और इसलिए समाज के सभी वर्गो में एक आस्ता जुड़ी है और जहाराम की जन्म भुमी थी बहुत राम के मंदिर है और बहुत टूटे भी है लेकिन सब की बात नहीं उठा ते जहां उनका जन्म हुआ वहां मंदिर होना चाहिए वहां मंदिर पहले था यह अब लेजर किरनों से देखा गया है और अगर यह हो गया तो हिंदू और मुसल्मानों के बीच के जगड़े का एक बड़ा कारण समपत हो जाएगा और यह सद्वावला से हो गया तो मुसल्मानों के और बार बार उंगली उठती है उसमें बहुत कमी आ जाएगी देश के एकता को और देश के आदर्शों को पुष्ट करने वाली यह बात है और करोड़ों लोगों के आस्था का यह सवाल है तो इसको इतना लटकना ही नहीं चाहिए था देशित की बुद्दी से विचार होता राजनीती इसमें नहीं आती तो इसको पहले ही बन जाना चाहिए था खर देरायत दूस्तायत राम जन्म मुद्ध